नमस्कार दस्तो क्या आप एक alkaline water purifier खरिदने की सोच रहे हैं पर इस case में आप अपनी health को लेकर के भी concerned है क्या आपको यह alkaline water consume करना चाहिए की नहीं और दूसरी चीज़ है कि आप यह जानते हो कि सिर्फ alkaline water purifier इतना मतलब efficient नहीं है अगर आपके वहां पर hard water मतलब की borwell का प एक ऐसे water purifier के बारे में बात करने वाले है जो कि आरो reverse osmosis technology से 100% नमारे water को purify तो करी देगा पर इसके अलावा इसकी alkaline मतलब की पी एस लेवल जो हो alkaline sites हैट करके रखेगा इसमें ultraviolet light से वह से भी pathogen को मार देगा मतलब इसमे number of features दिये गए है तो अगर आप इस water purifier के बा online discount के साथ खरीजना चाहते हो तो इसकी link में नीचे description box में already add कर दी है तो वहाँ जाकर क्या पीसे order कर सकते हो जिसमें आपको installation भी free में मिल जाएगा पर आपको इसे order करने से पहले ये video पूरा देखना बहुत जरूरी है ताकि आप यह समझ सको कि based on requirements और quality of water जो आपके तो इस water purifier के बारे में आज हम detail में सभी चीज़े देखेंगे तो मैंने इस video को दो parts में divide कर दिया है एक तो वह purification process वह technology जिसकी मदद से हमारा water जो है वह purify होता है जिसके लिए आप यह purifier जो हो खरीद रहे हो आपकी basic requirement और दूसरी चीज है इसके सभी additional features जो आपको इस price point म मिल रहा है तो इसके बार में हम बात में बात करेंगे पर फिल हाल हम बात करेंगे यह purification stages के बारे में हमें 8 important purification stages दिये गए है जिसमें stage number one है pre sediment filter इसमें वो candles दी जाती है जो कि वो बड़े वाले particles जो कि हम naked eyes से देख सकते हैं वो क्या है कि इसमें filter हो जाता है यह candles हमें generally 3-6 महिने में change कर देनी है based on the quality of water जो आपके वहाँ पर आता है अगर आपके वहाँ पर थोड़ा hard water आता है तो आपको क्या है कि यह candles हर 3 महिने में change कर देनी है वरना कि आपको at max 6 महिने में तो यह change करी देनी है ऐसा नहीं है कि यह water जो हो आगे जा करके सबी stages में filter नहीं होगा वैसे तो आगे जा करके यह आरो में filter होई जाने वाला है पर फिर भी यह pre-sediment filter यूज करने का benefit यह है कि आगे जा करके हमारे stages को block ना करें हमारे filter को clog नहीं करेगा इसकी efficiency बनाए रखेगा वना क्या है कि अगर यह particles आरो में मेरें में जाते है तो आपको मतलब कुछ महिनों आरो में मेरें भी रिप्लेस करनी पड़ेगी पर इससे अच्छा यह होगा कि आप यह candles जो है pre-sediment filter की वह रिप्लेस कर दो stage नमर टू है pre-activated carbon filter तो म्यूंसिपाल्टिका जो water आता है आपके वहां पे वह already treated होता है उसमें क्या है कि क्योंकि यह pipelines में और मतलब जहां पर यह पर फिर भी आप इसे पीना पसंद नहीं करोगे तो इसे लिए इस क्लोरीन को निकालना बेहत जरूरी हो जाता है तो हमारे इस pre-activated carbon filter में activated carbon की मदद से यह कि क्लोरीन को filter कर देता है हमारे potable water मैंसे इसे निकाल देता है स्टेज नमर थी है आरो मेंब्रेन इस वन अफ दा सिग्निफिकन स्टेज जहां पर 96% यहीं पर फिल्टर हो जाता है इस आरो मेंब्रेन में इतने छोटे पोर्स रहते हैं कि जिर्फ इसमें से water molecules ही पास होते है पर दोस्तो आरो प्यूरिफार का और एक फेक्ट है कि इसमे में वो सबी useful मिंदल्स और बेक्टेरियाज हमारी हेल्थ के लिए useful यह भी filter हो जाते है तो long term में में भी हो सकता है कि आपको मतलब digestion के problem हो joint pain हो तो इस तरह के adverse effect देखने को मिल सकते है अगर जिर्फ आरो प्यूरिफार यूज करते हो आप वो 57000 वाले मार्केट में मिलते है इसके TDS भी बहुत कम रहता है देखिए आप जिर्फ अपनी thirst मिटाने के लिए पानी पी हो गई या मैं आपको आगे समझाओंगा इसके बारे में पर फिलाल आप यह समझ लो कि आरो मेंब्रेन फिल्ट्रेशन स्टेज का काम क्या है यह हो गया हमारा third stage then stage number four is ultraviolet sterilization हमारे में ultraviolet light use की जाती है in order to kill all the pathogens वो living organisms जो रहता है इसको मारने के लिए मतलब ultraviolet light use की जाती है UV light UV technology से कहता है इससे क्या कि वह सभी waterborne diseases जो होती है वो यहां पर प्रिवेंट हो जाएगी stage number five है post carbon filter इसका main purpose है हमारे water के taste को enhance करना आप इसे पीना पसंद करोगे एक बार यह post carbon filter म से यह पानी निकल जाता है तो इसका taste enhance हो जाएगा क्योंकि कई बार क्या होता है कि पानी आपके लिए मतलब useful तो ही पर आप इसे पीना नहीं पसंद करते क्योंकि इसमें से थोड़ा सा मतलब आपको इसका taste और order पसंद नहीं है पर यह जीज यहां से निकल जाएगी आप से पीना पसंद करो गए स्टेज नमर शिक्स है मिन्रल काटिज दी गई है इसमें देखिये आरो मेंब्रेन में से वो सब यूसफुल मिन्रल और बैक्टरियास बहुंस करते हैं तो यह यूसफल बैक्टरियास हमें बाहर से करने पड़ेंगे आर्टिफिशल हैं जैसे कि कै alkaline stage alkaline water filter यहाँ पर आपको मिलता है इसका main function है to increase the pH level यह हमारे पानी के pH level को बढ़ाता है acidic से थोड़ा सा alkaline तरफ यह चला जाता है फिर से इसके multiple health benefits है अगर आपका body acidic है तब तो आँख बंद करके आपको यह purifier खरीद लेना चाहिए यह आपके body में से acidity को neutralize कर देगा आपके body में hydration को enhance करेगा antioxidant properties प्रमोट करेगा आपके body में आपके bones की health skeletal health जो है वो भी increase होगी enhance होगी metabolism immunity यह सबी जीज़े बूस्ट करेगा digestion के कभी problems नहीं होगे skin related कभी diseases नहीं होगी and yes आपका energy level पूरे दिन जो हो मतलब बना रहेगा due to this alkaline water and last stage है यहाँ पर ultra filtration technology stage number 8 यह safety purpose के लिए ultra filtration मतलब filter provide किया गया है अगर कोई भी pathogens बच गया है heavy metals बच गया है या फिर कोई भी मतलब impurity अगर रहे गई है तो वह स्टेज में से निकल जाएगी purify हो जाएगी filter हो जाएगी और जब आप अपना water purifier service करवाओगे तो आपको मतलब यह यूए filter candle जो है वह चेक करनी है अगर यह थोड़ी सी भी बताब block है तो इसका मतलब यह हुआ कि आगे के stages में कुछ न और कोई water purifier इतने features आपको नहीं provide करता इस price point में इसमें भी मैंने दी गई link में आपको discount मिल जाएगा तो दोस्तो यह हो गई बात सभी filtration stages की purification stages के next we'll talk about all the additional features जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यह additional features के बार में हम बात में बात करेंगे first point है design and build up इसकी build quality एकदम extraordinary है देखि इतनी compact दी गई है which will suit your kitchen ultra modern kitchen है अगर आपके वहाँ पे तो यह क्या है कि best aesthetic provide करेगा next चीज जो आपको धियान में रखनी है वो है इसकी capacity and storage 6.5 लिटर की storage tank मिल जाती है आपको यहाँ पे जो की मतलब feasible रहेगा अगर आपके वहाँ पर 5-6 लोग की family है continuously इसमें वो water supply तो बने रहेगा यहाँ पर next इसमें user friendly features है ऐसा नहीं है कि इसमें आपको मतलब यह सीखने के लिए manuals पढ़नी पड़ेगी training लेनी पड़ेगी बहुत आसान है कोई भी मतलब even a kid can use it very easily next convenience and features इसका installation बहुत easy है आप easily से wall mount कर पाओगे saving your space on the platform platform पे आपकी मतलब यह space भी बद जाएगी और wall mount करना भी बहुत आसान है health and safety की बात करें तो इसकी internal storage tank जो हो मतलब food grade plastic से बनी है आपकी health के लिए perfect है यह maximum benefits provide करेगा दोस्तों यह आपके body में कि चाहे कितनी भी देर यह पानी जो हो इस water tank में store किया हो में अतलब यह contaminant नहीं होने वाला customer support and warranty की बात करें तो इसमें जाती है और अगर आपको इसकी servicing या फिर रिपेर की जरूरत है तो तुरंद इस पर दिये के number में आप क्लॉकॉल करके professionals technician को बुला सकते आप within five hours वह यहां पर आ जाएगा and yes one of the important thing जो आपको जाननी है is water perfect के बारे में यह suitable for multiple water sources कहीं से भी मतलब आपका पानी आता हो जैसे कि में भी municipality का पानी हो टेंकर का पानी हो बोर्वेल का पानी हो यह सभी टाइप के पानी को आराम से filter कर लाता है क्योंकि इसमें सभी technologies provide की है even useful minerals bacteria copper iron सब भी चीज़े इसमें इंड्यूस हो जाएगी तो दोस्तों आज के लिए जिर्फ इतना ही उमीद करता हूँ आपको मेरा